हेलो एवरीवन, क्या हाल है आप सबका। Welcome to our YouTube channel Mindzilla, we rise by lifting others. So guys, आज बिल्डिंग मटेरियल और कंस्ट्रक्शन की ये लास्ट वीडियो है, मिसलिनियस टॉपिक का पार्ट टू है। मैंने सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको करवा चुका हूँ जितने भी अभी तक आए हुए हैं, तो जितने अभी तक आने हैं, मैक्सिमम जितने आ सकते हैं, ठीक है। तो बीएमसी आपका यहाँ पे आज ख़त्म होगा। नेक्स्ट में हम एस्टिमेशन और कॉस्टिंग स्टार्ट करेंगे। तो मैं सोच रहा हूँ कि एस्टिमेशन कॉस्टिंग के जो क्वेश्चंस हैं उसमें साथ ही साथ मैं आपको कंप्लीट कोर्स भी करवाऊँ एस्टिमेशन कॉस्टिंग का। तो उसके लिए आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना पड़ेगा कि हमें चाहिए या नहीं चाहिए या किस तरह का चाहिए, तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर दीजिए। तो अभी मैं आप ज़्यादा टाइम ना लेके क्वेश्चन स्टार्ट करूंगा, पर क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं कहूँगा stay home, stay safe and stay tunes to my videos. So guys, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, देखिए वो कह रहा है primary bond in solids of a typical metal includes hydrogen bond, van der Waals bonds, mixed bond, ionic bond. देखो प्राइम एक होता है प्राइमरी बॉन्ड, एक होता है सेकेंडरी बॉन्ड। अभी मैं प्राइमरी बॉन्ड की बात है तो प्राइमरी बॉन्ड को देखेंगे। प्राइमरी बॉन्ड में अपने पास होता है एक कोवलेंट बॉन्ड, एक होता है आयोनिक बॉन्ड। तो यहाँ पे सीधे क्या लिखा हुआ आयोनिक बॉन्ड, तो option number D is the right answer for this question. Primary मतलब वो शेयरिंग करते हैं जो आपस में, क्या होता है शेयरिंग बॉन्ड, क्या कहते हैं शेयरिंग करते हैं आपस में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट देखिए वो कह रहा है the construction of a temporary structure required to support an unsafe structure is called under piping, piling, sorry, scaffolding, shoring और जैकिंग। तो इसका आंसर है शोरिंग। क्या आंसर है? Shoring. C is the right answer for this question. Underpinning क्या होता है? अंडरपाइनिंग होता है जब हमारी फाउंडेशन में किसी प्रकार की क्रैक आ जाए या हमें फाउंडेशन में रिपेयर करना है या बिल्डिंग को रिपेयर करना है, तो हम फाउंडेशन के अंडर उसको क्या करते हैं, सपोर्ट uh, करते हैं, तो उसको कहते हैं अंडरपाइनिंग, ठीक है। और उसका स्कैफोल्डिंग, स्कैफोल्डिंग तो आपको पता ही है। स्कैफोल्डिंग क्या होता है? स्टेप बाय स्टेप बनाना स्टील्स के, uh, जिस पे खड़े होके हम प्लास्टर करते हैं, कोई भी फोम वर्क करते हैं, कोई भी टाइप की कंस्ट्रक्शन करते हैं, उसको कहते हैं स्कैफोल्डिंग। अब वो कह रहे हैं कंस्ट्रक्शन एक टेम्पररी स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करना है, साथ में उसको सपोर्ट करना है किसी अनसपोर्टिव सेफ अनसेफ स्ट्रक्चर को सपोर्ट करना, तो उसको कहेंगे हम क्या, शोरिंग। शायद से क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करा चुका हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। uh, इस क्वेश्चन को ध्यान से करिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। If the height of the first story of a building is 3.25 meter and riser is 13 centimeter, the number of tread required is, ठीक है। अब तो पहले मैं राइज और ट्रेड तो पता ही होगा। ये अगर मेरा स्टेयर्स है तो ये क्या होता है, ये राइजर होता है, ठीक है, ये क्या होता है, ट्रेड होता है। अब जो राइजर होता है वो कितना होता है, अगर ऐसे मैं ऐसे तो आप ले सकते हो, पर एक्चुअल जो होना चाहिए वो कितना होता है, 15 से 18 सेंटीमीटर के बीच में होता ही होता है। और ट्रेड कितना होता है, 20 से 30 सेंटीमीटर के बीच। ये याद रखना, ये जो मैं लिखा रहा हूँ ये याद रखना, ये भी पूछ लेता है वो कई बार। अब उसने क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। उसने क्वेश्चन में क्या बोला, उसने क्वेश्चन में बोला कि मेरा जो कमरा है, जो मेरे फर्स्ट स्टोरी है, उसकी बिल्डिंग की हाइट क्या हाइट है। देखो सपोज वो कह रहा है कि ये मेरा ग्राउंड फ्लोर है, ये मेरा फर्स्ट फ्लोर है, इसकी हाइट है मेरे पास 3.25 मीटर, ठीक है, इसको सेंटीमीटर में कर देंगे, ठीक है, सेंटीमीटर में चलते हैं। तो वो कह रहा है कि मुझे स्टेयर बनानी है ऐसे, यहाँ से स्टार्ट स्टार्ट करनी है मुझे स्टेयर्स, ऐसे जाके इधर ऊपर जाना है, ठीक है, ये बनानी है मुझे स्टेयर्स ऐसे बनानी पड़ेंगी, ये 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 ऐसे बनानी पड़ेंगी। वो कह रहा है कि मेरे पास उसने राइजर दे दिया हुआ है, राइजर कितना है, राइजर की उसने क्या दे दिया, डायमेंशन दे दिया 13 सेंटीमीटर मेरे पास क्या है राइजर। अब वो ये पूछ रहा है भैया अगर 13 सेंटीमीटर का एक राइजर है तो मेरे पास नंबर ऑफ ट्रेड कितने रिक्वायर्ड होंगे। तो सीधे क्या दिक्कत है, 325 को अगर मैं 325 को डिवाइड कर दूंगा अगर 13 से तो ये आ जाएगा 25, ठीक है, 25 मेरे पास ट्रेड आ जाएंगे। बट बट 25 आंसर नहीं है, क्योंकि एक मेरा क्या होगा, टॉप वाला क्या होगा, मेरी लैंडिंग होगी, यहाँ मैं पहुंच जाऊंगा, उसको मैं काउंट नहीं करूंगा, तो इसमें से एक क्या कर दूंगा, माइनस कर दूंगा, तो मेरे पास आ जाएगा 24 is the right answer for this answer question. तो C is the right answer. Question समझ आया, मैं फिर से समझाता हूँ, ध्यान से देखना। देखो 325 uh, क्या थी उसकी हाइट है, 13 सेंटीमीटर का एक राइजर है, मैंने डिवाइड किया, मेरे पास 25 ट्रेड आ गए। ट्रेड मतलब ये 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 मेरे पास कितने आ गए 25, बट एक कौन सा होगा मेरा टॉप वाला जहां पे मैं पहुंच जाऊंगा छत पे, तो उसको मैं क्या करूंगा, माइनस करूंगा, तो क्या आ जाएगा 24 इज द राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वो कह रहा है इन आर्क्स, कह रहा है in arches the bottom most starting point at both ends is called. मैंने बताया था आपको, कल बताया था, स्प्रिंगिंग लाइन कहते हैं, तो इसको कहते हैं, अब क्या कहेंगे, स्प्रिंगर, वो एक लाइन होती है ना ऐसे कर्व करके, उसको कहते हैं स्प्रिंगर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, under surface of a stairs is called, under surface of a stairs is called base, soffit, ceiling, none of above. अब देखो अंडर सरफेस किसी के भी होगी ना, आर की आर्क्स की होगी तो भी सॉफिट, स्टेयर्स की होगी तो भी सॉफिट, ठीक है। तो इसका आंसर भी सॉफिट है, तो इसमें ऑप्शन है B, B is the right answer for this question, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, वो कह रहा है covering of concrete placed on expose top of external wall is known as coping, cornice, frieze, lintel. तो लिंटल आपको पता है, कॉर्नाइज क्या होता है, कॉर्नर्स पे लगाया जाता है दो वॉल्स के फेस पे, ठीक है, इसको कहते हैं कॉपिंग। अब मैं तो समझाता हूँ आपकी, आपको बता भी तो कहाँ लगता है। आपने देखा जब बाउंड्री वॉल्स लगती हैं, आर्मी एरिया में चले जाओगे या कहाँ कहीं भी चले जाओगे, बाउंड्री वॉल्स लगती हैं, उसके ऊपर कंक्रीट किया जाता है थोड़ा सा, उसके बीच में या तो ग्लास डाल दिया जाता है या फिर कोई वो डाल दिया जाता है, वायर डाल जाती है, मतलब स्टील का एक एंगल लगा के वायर्स लगा दी जाती हैं। तो जो वॉल के ऊपर कंक्रीट वर्क किया जाता है, थोड़ा सा कंक्रीट किया जाता है, मोटार किया जाता है, उसको कहते हैं हम कॉपिंग। क्या कहते हैं, कॉपिंग। तो वही पूछ रहा है भैया, जो कंक्रीट प्लेस्ड किया जाता है एक्सटर्नल वॉल के ऊपर, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं कॉपिंग। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है, A is the right answer for this question, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो मैंने कल बताया था आपको। वो कह रहा है the crudest form of iron is mild steel, pig iron, wrought iron और cast iron. Crudest form of iron कौन सा होता है? Pig iron. अगर यही क्वेश्चन में पूछ लेता भैया प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन कौन सा है, तो वो होता है रॉट आयरन। तो इसमें से मैंने आपको दो क्वेश्चन बता दिए, एक हो गया अपने पास क्रूडेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन, एक हो गया अपने पास प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन। तो अभी हम क्या करते हैं, क्रूडेस्ट फॉर्म तो वो कौन सा है अपने पास, पिग, पिग आयरन। तो option number B is the right answer for this question. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, वो कह रहा है mastic asphalt is a heat resisting material and acid resisting material, a non corrosive material, none of above. तो मैस्टिक एस्फाल्ट मैंने आपको बताया था एक वाटर प्रूफिंग है, तो वाटर प्रूफिंग है तो मतलब ये क्या हो गया, एक नॉन कोरोसिव मटेरियल है। तो option number C is the right answer for this question, non corrosive material. Next देखिए, वो कह रहा है sum of a tread and rise in a stair must lie between. देखो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ना ट्रेड और राइजर की डायमेंशंस करवाई थी कुछ, कि ट्रेड कितना होता है ट्वेंटी टू थर्टी और राइजर कितना होता है पंद्रह से अठारह। अब क्वेश्चन में क्या पूछा उसने, क्वेश्चन में पूछा भाई दोनों का सम कितना होगा। तो जब इन दोनों को सम करेंगे तो मैक्स अपना मीडियम चलेंगे, हम बिटवीन रेंज चलेंगे, तो वो होता है अपने फोर्टी से फोर्टी फाइव, ठीक है, फोर्टी से फोर्टी फाइव सेंटीमीटर। अब यहाँ पे एम एम में दिए तो कितना, ऑप्शन नंबर बी चार सौ टू चार साढ़े चार सौ M M is the right answer for this question. ठीक है, तो नेक्स्ट चलेंगे। अब ये क्वेश्चन आप करोगे खुद, क्योंकि मैंने इससे इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन एक आपको थोड़ी देर पहले करवाया, पढ़ देता हूँ, समझा देता हूँ। वो कह रहा था height between two floors is three metre. ठीक है, जो बोलेगा मैं करते आता हूँ। ठीक है, ये दो फ्लोर्स हैं, एक पहला फ्लोर है, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है। वो कह रहा है इसकी बीच की जो हाइट है वो कितनी है, थ्री मीटर। ठीक है, वो कह रहा था एंड राइजर is one fifty M M. अब यहाँ से मुझे क्या बनानी है, पहले तो मेरे को यहाँ से क्या बनानी है, स्टेयर्स बनानी है। यहाँ पर लिख देता हूँ ये ये थ्री मीटर, मुझे यहाँ से यहाँ जाना है, तो मैंने ये क्या करनी है, स्टेयर्स बनानी है, ये ये ये। ठीक है, वो कह रहा है ये जो राइजर है ये अपने पास वन फिफ्टी एम एम है। ये कह रहा है assuming two flights between the floors, number of treads is. अब बीच जहां से जब यहां पहुंचूंगा इसके बीच में क्या है, टू फ्लाइट्स हैं। टू फ्लाइट्स मतलब टू लैंडिंग। फ्लाइट क्या होती है, जब तक हम रुक नहीं रहे हैं, चलते जा रहे चलते स्टेयर्स चलना स्टार्ट किया, एक दो तीन चार चल रहे हैं, पर जब तक लैंडिंग नहीं आ रही, जब तक रुक नहीं रहे हैं, हम रुक नहीं रहे हैं, पोर्शन नहीं आ रहा है, तब तो उसको क्या कहते हैं एक फ्लाइट। फिर चढ़े दूसरी साइड, फिर चलते गए चलते चलते गए, फिर जहां रुक गए वो क्या आ गया अपना लैंडिंग आ गई, जहाँ अराइवल आ गया, जहाँ पहुंचने हमने, तो उसको कहते हैं क्या कहते हैं लैंडिंग, और उसको कहते हैं पूरे को जो हमने ट्रैवल किया उसको कहते हैं फ्लाइट। तो वो कह रहा है दो फ्लाइट है, दो फ्लाइट मतलब दो लैंडिंग है। तो मतलब मैंने फिर से वही करना है, अगर ये मीटर में है तो मैं इसको एम एम में कर दूंगा तो ये आएगा three thousand divided by one fifty. जब इसको मैं सॉल्व करूंगा, ठीक है, जब इसको मैं सॉल्व करूंगा तो इसको सॉल्व करूंगा तो मेरे पास ट्वेंटी आएगा। ठीक है, अब मेरे पास जब ट्वेंटी आएगा, ठीक है, ट्वेंटी आ गया। अब उसने क्या बोला, दो फ्लाइट, दो फ्लाइट बोला तो माइनस टू करूंगा, ठीक है, तो आ जाएगा अट्ठारह, मतलब कि टोटल कितने हुए, अट्ठारह हुए। तो ऑप्शन कौन सा, A is the right answer for this question. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, वो कह रहा है flexible material used for DPC is bitumen sheeting, plastic sheeting, mastic asphalt, cement concrete. देखो वो कह रहा है कि डीपीसी तो पहले डैम प्रूफ कोर्स होता है, ठीक है, ये तो पता ही होगा, ठीक है, नहीं पता थोड़ा सा बता देता हूँ। डीपीसी क्या होता है, प्लिंथ लेवल पे रोटेट किया जाता है, नीचे फ्लोर पे लगाया जाता है ताकि डैम्पनेस ना नीचे से हमारा जो मॉइस्चर कंटेंट है दीवारों पे ना जाए, ठीक है। तो वो कह रहा है कि कौन सी शीटिंग की जाती है फ्लेक्सिबल मटेरियल की, वो कहते हैं विटामिन शीटिंग। तो A is the right answer for this question, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, वो कह रहा है type of flooring made with special aggregate of marble chips mixed with white and coloured cement, ठीक है। वो कह रहा है कि ऐसे डिजाइन के बनाए जाते हैं, उनको कौन सी टाइप की फ्लोरिंग कहते हैं, तो बता देखते हैं, mosaic flooring, terrazzo flooring, asphalt flooring, none of the. तो इसको कहते हैं बी, टर्जो फ्लोरिंग, ठीक है, टर्जो फ्लोरिंग, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, the process in which glass is subjected to heating and slow cooling. देखो ये क्वेश्चंस है ना, ये आपने देखे नहीं होंगे क्वेश्चन, क्योंकि डायरेक्ट आपको अगर पेपर में आएंगे तो आप इसको हिट नहीं कर पाओगे, तभी आपको ये क्वेश्चंस लेके आया हूं मैं आपके लिए, ठीक है। तो वो कह रहा है प्रोसेस, जब ग्लास को मैंने क्या किया, फैक्ट्रीज में जब ग्लास बनाया जाता है उसको क्या कहता है, हॉट किया जाता है, बहुत अच्छे टेम्परेचर पे बर्न किया जाता है। अब वो कह रहा है बर्न करने के बाद उसको जब कूल डाउन करते हैं उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हम एनीलिंग। क्या कहते हैं, annealing. B is the right answer for this question, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, वो कह रहा है प्लास्टिक असफाल्ट क्या होता है, used as a water proofing layer over proof, a mixture of cement and asphalt, a natural asphalt, a refinery product, ठीक है। तो इसमें जो आंसर है वो है B, a mixture of cement and asphalt, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, वो कह रहा है the horizontal projection of head और sill beyond the face of a frame is called. वो क्या कह रहा है, मैं डोर डोर की बात कर रहा है, ठीक है। Horizontal projection of a head beyond the face of a frame, एक फ्रेम की बात कर रहा है। सो आपने देखा होगा घरों के दरवाजे होते हैं, इस तरह से फ्रेम होता है, ये दरवाजा होगा ऐसे करके एक आपको आपके डोर्स में ऐसे होगा। वो कह रहा है ये जो प्रोजेक्शन है हॉरिजॉन्टल जो बाहर को निकाला हुआ between the face of the wall and the, इसको कहते हैं हॉर्न। क्या कहते हैं, हॉर्न। तो horn is the right answer for this question, A A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, वो कह रहे हैं the vertical members fitted between the steps and hand rail in a staircase. Between बोला है, बिटवीन बोला है, मैं बता देता हूँ क्या बोल रहा है वो। ये मेरा आएगा, यहाँ से मेरी स्टेयर्स आएगी, ये ये मेरी स्टेयर्स आ गई, ठीक है। अब यहाँ पे ऐसे होता है, ठीक है, ये ऐसे आ गया, ये मेरी स्टेयर्स है, ठीक है। अब जो फर्स्ट वाला होता है ना, जो फर्स्ट वाला होता है, फर्स्ट वाला होता है उसको कहते हैं हम क्या कहते हैं, नेवल पोस्ट, नेवल पोस्ट। अब बीच वाले को हम क्या कहते हैं, ये पूछा उसने, बीच वाले को कहते हैं, ये पूछा ना, the vertical member fitted between steps and hand rail. Hand rail क्या है, ये इस पे हाथ रख के चलते हो आप, मजे लेते हुए झूलते हुए चलते हो ना, स्टेयर्स में जाते हो, एक हैंड रेल पे क्या करते हो, झूला लेते हुए चलते हो, इसको कहते हैं हैंड रेल। वो कह रहे हैं इन दोनों के बीच में डिफरेंस जो है वर्टिकल, वो उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं ब्लास्टर्स। क्या कहते हैं, ब्लास्टर्स। तो A is the right answer for this question, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए वही क्वेश्चन, वो कह रहा है potash lead glass, potash lead glass is also known as hard glass, Bohemian glass, soda glass and flint glass. कल मैंने आपको सारे ग्लास बताए थे, तो इसको कहते हैं पोटैश लेड को कहते हैं फ्लिंट ग्लास। कौन सा कहते हैं? फ्लिंट ग्लास। तो इसको पहले मैं मिटा देता हूँ। Option number D is the right answer for this question. तो इसका है फ्लिंट ग्लास, डी। ठीक है, वो कह रहा है durability of construction material is, durability को पूछ रहा है कि भैया ड्यूरेबिलिटी क्या होती है? रेजिस्टेंस टू क्रशिंग, बिल्कुल नहीं, वो तो वो क्या होती है अपने पास, कंप्रेसिव होती है। Resistance to weathering, shear strength, compression, ये होती है resistance to weathering. B is the right answer. Durability क्या होती है? रेजिस्टेंस टू वेदरिंग, ठीक है, वेयर एंड टेयर का जो रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। अगला देखिए तो वो कह रहा है arrangement of supports provided underneath the existing structure without disturbing stability is known as scaffolding, jacking, shoring and underpinning. इसको कहते हैं अंडरपाइनिंग, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था। अंडरपाइनिंग का मतलब ये होता है कि स्ट्रक्चर की जो ओरिजिनल स्टेबिलिटी है उसको ना हिलाए हुए बिना फाउंडेशन में इसको यूज़ किया था। अगर हमें कोई क्रैक्स आ जाए बिल्डिंग्स में या हमें रिपेयर वर्क करना हो फाउंडेशन में तो वहाँ पर यूज़ होता है। तो option number D is the right answer for this question, underpinning, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, बिल्डिंग मटेरियल कंस्ट्रक्शन का, तो जोश के साथ करेंगे और इसका आंसर आप खुद दोगे। वो कह रहा है the extent of carbon in wrought iron is up to zero percent, zero point two five percent, zero point five percent, one percent. एक चीज मैं आपको बताया था, रॉट आयरन, फिर से बोलूंगा, purest form, purest form of iron कौन सा है? रॉट आयरन। तो उसमें कार्बन का परसेंटेज तो बिल्कुल क्या होगा, कम होगा। वैसे तो होता है 0.15%, पर इधर दिया नहीं ऑप्शन पे, तो ऑप्शन हम 0.25% लेके चलेंगे। तो option number B is the right answer for this question. तो गाइज होप ये आपको वीडियो बहुत ही अच्छी लगी हो, और अभी तक मैंने जितने भी क्वेश्चन कराए हैं बिल्डिंग मटेरियल कंस्ट्रक्शन के, आपने सारे क्वेश्चन किए हैं और, और इसको बार बार देखिए इन वीडियोस को, ताकि आपकी जो रिवीजन है वो हो जाए। ऐसा नहीं है कि एक बार वीडियो देखी, अब इसमें से 10-20 क्वेश्चन है, 25 क्वेश्चन है, उसमें से 10 आपने कर लिए, 15 नहीं आए, तो अब उसके आंसर पता लग गए, तो अब आप सोचोगे हो जाएगा। नहीं, उसको दोबारा देखिए ताकि आप उसको ठीक कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। तो होप्स, होप यू गाइज आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। आ, तो मैं फिर से ये कहूँगा like, share and subscribe the channel, and please जिसको पीडीएफ चाहिए वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा टेलीग्राम अकाउंट है, वहाँ पे जाके हमें फॉलो कर सकता है और उसको रेगुलर पीडीएफ के लिए। तो thank you very much, and अगली वीडियो में आपके लिए नेक्स्ट सब्जेक्ट लेके आएंगे एस्टिमेशन और costing. Thank you very much and have a nice day.